हम लोग सहर में प्रया देखते हैं गुरुवर इसकूल जो खूले हुए हैं इस पस्ट पता चल जाता है कि यह इसकूल इस धर्म के अन्याई जोरा खोला गया तो मैं साधर निविदन करता हूं कि हमारे धर्म गुरुवों के नियंद्रन में ऐसा आओगी तो खंड इसकूल खोला जा जहां सासम के निधारी पाठी प्रम के तो हो लेकिन हमारे धर्म गुरुवों के संबन भीवन के विचाथ जो है को पढ़ाया जा और जिसका संपूर अधर्म गुरुवों को मिटाने काहित अभियान स्वतंत्र वारत में चल रहा है जिनके समाधर और समान और अधिकार की आप चर्चा कहर रहे हैं स्वतंत्र वारत की पेचान उन्हीं को मिटाने को लेकर तो है आपका ध्यान गया या नहीं अंग्रेजों ने इस एकीस्मी शताब्दी में भी फोप महोदे को मजभ दिलीजन या अपने पंथ का सरवोच अधिनायब बना के रखा है फोप महोदे जिस सार में रहते हैं प्राश्टा द्यक्ष निया चुश्त का भी पत्प्राप्त है भारत में मंयतिशि के रूप में अव्यादत के रूप में रह रहे रहे तिब्बत के सम्विधान का उंसार बाध्धों के नकेवल सार भौंधर्ण गुरू अपितु राजपतियों से ना जक्ष भी होते हैं। लेकिन अराजपत्त्त अर्टंकबादियों के गुरू बनकर गुमने वाले भारत में शंक्रचर करूप में ख्यापित किये जाते हैं। सोजिया और अढवानी जी के नकली दामाद जेल में बंद किये गए। वारत में पचासूं अराजक तक नकली शंक्राचर भूम रहे हैं, बादपा या कौने सपा या बसपा किसी में छमता है कि उनकी और आँख उठा के भी देख ले, धार्म गुरूओं को, धार्म गद्धी को नश्ट करने का ही तो शर्यंत्र सोतंत्र वारत में चला, सुनिए, अंग्रेजों के यहां वर्ण संकरता है, परंपरा प्राप्त कोई छत्री नहीं होता उनके यहां, देकिन वहिकल्पिक छत्री को नोंने इतना महत्व दिया है, कि आज भी उनके यहां राजवंश के माध्यम से शासंतंत्र प्राप्त है, एलिजवेथ या एलिजवेथ, विक्टोरिया से भी अधिक समेशे शासं कर रही है यह नहीं, यहां, लेकिन शत्र बत पहली अंग्रे जोने भारत से राजतंत्र को विदा कर दिया, और गुर्गरदी के प्रतितना विद्वेश उत्पन किया, एक राजनेता को उन्होंने प्रदार्मंत्री का पद दिया, राजगर्दी को नष्ट करने के लिए और एक राजनेता को उन्होंने महात्मा का पद दिया, अध्याक्नि मनीशी का, ताकि परंपरा प्राप्तम, मनुवादी शंक्रचार भारत के दार्मिक अध्याक्नि पर ही तो सबसे पहला प्रहार किया ग्रेजों ने, अपने यहां गुरु को बनाए हुए हैं, व्यासपीट भी उनके यहां भी सुरक्षित है, शासंतंद भी सुरक्षित है, भारत में सतर वस पहले ही शासंतंद को रायतंद को विलुप्त कर दिया, और गुर्गर्दी को जया द darmצ चल रहा है, उनसे परामर्स लेनी की खमता, भारत के किसी प्रधार्त मंती में न थीन है, ह़ग है, इन सब की भागना है कि उनकी, पाल्टी के कारिकर्ता, जबकारी करता संट और धरमाचार बनके घुमाए जाए। कॉंगरेशी संट सुना है? कॉंगरेशी संट नहीं सुना। भारत साडु समाज किस्ने बनाया? नहरु जी ने? किसको आगे करके? गुल्जारी लालनंदा ग्रीमंत्री को आगे करके ताकि परंपरा के कोई संत न रहे जाएंगे यहां तक नेहरूजी ने कहा जो संत कौंग्रेश के प्रचारक नहीं होंगे भारत साव समाज के मानि सदस नहीं होंगे वे विखारी गिने जाएंगे, जेल के सिकंजे में बंद कर दिये जाएंगे, यंग्रेजों की कूट नीटी थी या नहीं, अंग्रेजों के यहां परमपरा प्राप्त पादरी होते हैं, और हमारे यहां का आगया प्रदान मंति के द्वारा के जेल के सिकंजे में बंद हो जा में धर्म संसद उसके सदस्यों को भासित किया या नहीं भादपाई संत कॉंग्रेशी संत सपाई संत लालू जी के संत बसपाई संत इसका हर्थ क्या होता है सब को परंपरा प्राप्त गुर्गर्दी के प्रति द्वेश है परंपरा प्राप्त आचारी के प्रति द्वेश है और मैं डंके की चोर से कह देना चाहता हूं, जैसे अनुमान जी का नाम ले लो, तो भूत प्रयत भगने लग जाते हैं, ऐसे ही परमपराप्राप्त गुरु जब ठिकेंगे, तो कोई भी राइनिति दल के दल गलेगी, इसलिए परमपराप्त गुर्णदी को मिताने का ही, त भारत में सरियंग है, लेकिन आपने जो कहा, उसके लिए मैं संकेत करता हूं, अपने परिवार से गुर्णदी को चलाई है, अपने परिवार पर संभवता आपका अधिकार हो, संभवता इसलिए मैंने कहा, आजकल की बहुरानी, आजकल के बेटे, आजकल की बेटी पर भुष्ट मैं है एक गंटा वैठिये वर हमने तीन ग्रंथ लिखा है। सबसे छोटी पुष्टिका नीटि चालिशा है। वुष्टे बरी पुष्टिका नीटि निठी तीन ग्रंथ। आस्यात्म से समन्मित्र। प्रेमरी से लेकर M.A. तक प्रथमा से लेकर आचारी तक के कोर्स की दिश्ट्री से हमने तीन ग्रंथ बनाया है अपने घर से आध्यात्मित सत्र प्रारम कीजिए और सुनिये यह जो मठ मंदिर हमारे सनातनियों के पराप्त है शासंतंत ने अपने हाथ में ले रखा या नही नोट और वोट का क्यंद बना दिया या नहीं शी जगनात मंदिर आज क्या पुरी के शंक्राचार के पास है शासंतंत के पास है और भगवान आजी शंक्राचार ना होते तो पुना जगनान जी को कौन प्रतिष्ठित करते द्वारका जिसको कौन प्रतिष्ठित करते बद पुना प्रतिष्ठित किया भगवान शंक्राचा जिने, जगनान जी को पुना प्रतिष्ठित किया भगवान शंक्राचा जिने, द्वारका अधिस को पुना प्रतिष्ठित किया भगवान शंक्राचा जिने, अज जगनात मंदिर हमारे हाथ में है कि उसको बिलकुल आध्या नहीं चाहिए हमारे मठ और मंदिर जो हमारे दूर दिया किला थे शिक्षा रख्षा संस्क्रित सेवा धर्म और मोख्ष के संस्थान थे उनको शाषन तंत्र ने कृष्ट्यन तंत्र के दूसित सर्यंत के वसी भूत होकर अधिक भीत कर लिया लेकिन अगर कोई मंदिर ऐसे सुड़ख्षित हो तो कम से कम एक सप्ता में एक बार प्रतिजिन एक घंता नीति और अध्यात्म का प्रशिप्षण वह चलना चाहिए इस प्रकार से तो हम नीति और अध्यात्म को क्रिय और अध्यात्म को जान जाएगी तो यह रायनेत्री दल दो दिन भी शासन कर सकेंगे, नहीं कर सकेंगे। आप सोचते होंगे कि रायनेत्री दलों के पीछे पर गए, मैं दो नेता हूं काल संस्मरन सुनाता हूं। श्राम जन गुमी को लेकर पचीस वर्स पहले मैंने एक वक्तव दिया। उस समय अडवानी जी बादपा के अध्यक्ष थे। वक्तव से प्रभावित होकर मेरे पास दिली में आये, पेंतालिस मिन्टों तर मेरे पास रहे। उनका दोवाती बहुत बहुत पूर्ण है। उन्होंने कहा, चार पीठ के मान्य आप शंक्राचर अपने दायत्य को समझते वे दायत्य का पालन करें मिलकर, हम रानेतिक दलवाले और रानेता कौन होते हैं, आपकी भावना के बिना दो दिन भी शासन कर सकें। और एक उन्हीनों सपात के महामंत्री थे, कौन सिंग है। अमर सिंग, समझ गए, आज कहां हैं वो जानेत। वो मेरे पास 15 मिनट पहले सुचना देकर आ गए दिल्ली में, दो घंटे मेरे पास बैठे थे। उनका एक दो वात कि मैं सुनाता हूँ, हम राजनेता देश को गिराना ही जानते हैं, हमारे पास इस्यादिक और कोई प्रशिक्षण नहीं है। अगर राष्ट से प्रेम है, देश को उनक देखना चाहते हैं, शासन अपने हाथ में लीजिए, हम राजनेताओं को मनमानी मत करने दीजिए, हम तो जब तक बने रहेंगे, देश को गिराते ही रहेंगे, इसके अत्रित हमारे पास को योगिता नहीं है। हम ही लोगों से तो परेज आने राजने चिंदलों को, हम से परेज ना हो, तो देश के अहीं दुरदाशा हो, आगे कोई प्रेशन है।